नमस्कार दोस्तों मैं रहूल गर्ग आप सभी का स्वागत करता हूँ हमारे यूटूब चैनल गर्ग हिस्टूरिका इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ मोटिवेस्टनल फैक्ट के बारे में जो आपके जीवन को आपकी जिन्दगी को एक असिम मुच्छायों तक ले जा तो लेट्स स्टार्ट आपने कभी बैती हूँ नदी को ध्यान से देखा है बड़ी तेजी के साथ अपने ओरिजिन पॉइंट से बैना शुरू करती है शुरुआत से ही उसका लक्षे अपनी मंजिल सागर को प्राप करना होता है रास्ते में हजारों बादय आने पर भी ल बैती हूँ नदी अपने मंजिल की और लगातार बढ़ती है और कैसे भी हो अपना लक्षे प्राप करके ही रहती है दोस्तो विचार कीजिए यदि नदी बीच में ही बैना त्याग देती तो क्या होगा उसका पानी ठहर जाएगा वह कुछ दिनों में सूख कर नश्ट हो दोस्तो यह हमारी लाइप में होता है यदि सपल होने के लिए आपको लक्षे तया करते है तो उस लक्षे तक पहुचने की पहली शर्त यह है कि आपको लगातार लक्षे के और बढ़ते रहना है यदि कई रुके तो अच शपलता है निच्छी दे दोस्तो अपने मन पहुचना असान कारिये नहीं होता है यदि असान होता तो आज दुनिया के सभी लोग सपल होते हैं सपलता के रास्ते में बहुत सी बादाए सामने मुझ फ्हलाए खड़ी मिलती है यह बादाए हमें रोकने की पूरी कोशिश करती है जो लोग मन से कमजोर होते हैं जिनका पॉन्फिडेंस लेवल बहुत कम होता है वह इन परेशानियों के आगे जुक जाते है और असापलता को सिलकार कर लेते हैं और बाद में अपने भग्य को कोशते हैं लेकिन दोस्तों जो लोग इन परेशानियों का सिना तान कर सामना करते हैं बले ही टारगेट तक इस समय के लिए कमी आ जाए लेकिन रुकते कभी नहीं है और जो रुकते नहीं है उन्हें अपनी मंजिल तक पहुचने से कोई नहीं रोग सकता दोस्तों जान रखिए लक्षे तक पहुचने के लिए हमेशा आगे बढ़ते रहना पहुती आफश्यक है लगाता बैती नद हवा हमेशा आगे बढ़ती रहती है कभी कम रप्तार से कभी तेजी से लेकिन रुकती कभी नहीं है इसलिए दुनिया के किसी भी जीव का जीवन हवा के बिना संबव ही नहीं है शंपून प्रमांड जिसमें अर्बों गैलक्सिस है खर्बों तारे है अंद्गिनित गरह है सबी बढ़ते रहते हैं कभी रुकते नहीं है प्रकृति का नियम है जो रुक गया उसका अस्तपल होना या नश्ट होना तै है तो आज सही अपनी कमर कस लिजिए और खुद से वादा किजिए कि रुकना कभी नहीं है विवेका नंद जी ने सही ही का है कि उठो जागो और लक्षे प्राप्ती तक मत रुको विचार किजिए कि जो लोग अपना लक्षे कि वह इसलिए त्याग देते है कि इसके लिए बहुत ही मैनद करने पड़ेगी इससे जादा बड़ी और सपलता कोई नहीं हो सकती क्योंकि और सपलता तो बाद की बात है खुद को बिना प्र वापके लिए केवल आपके लिए हमेशा दड़कता रहता है ताकि आप उतनी मंजील प्राप कर सके आपके शरीर के खुड की हरेक बुंद हमेशा बढ़ती रहती है कभी नहीं रुकती इसके लिए केवल आपके केवल आपके लिए आपके शरीर के बहुत से अंग हमेशा बढ़ते रहते हैं और संदेश देते हैं कि लगाता आगे बढ़ते रहना ही सपल जिवन आपके काम हमेशा सुनते हैं, आपकी आखे मेशा देखती हैं किसके लिए, केवल और केवल आपके ताकि आप सपल ताकि और बिना रूके बढ़ते रहें तो देर किस बात की दोस्तों, आज और अभी से अपनी कमर कश लो, आगे बढ़ते रहो, और बिस रास्ते में आई इस बादाव का, सीना तान कर सामना करते रहो, मैं आपको 100% गारंटी देता हूँ, सपलता आपके कदमों में होगे कर हर मैदान पते, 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 कर हर मैदान झाल झाल झाल